नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। कन्या राशि वालों, बधाई हो, अब आपकी समस्या खत्म होगी, मिलेगी बड़ी खुशखबरी। मेरे प्रिय दर्शक, कन्या राशि के जातक एवं जातिकाएं, आपके लिए इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके राशिफल के बारे में, यानी कि 8 फरवरी से लेकर 13 फरवरी 2021 तक का समय कैसा रहेगा। कन्या राशि के जातकों के लिए इस पूरे वीडियो में हम आज चर्चा करने वाले हैं। तो मेरे प्रिय दर्शक, कन्या राशि के जातकों, हम हमेशा की तरह आपके तमाम ग्रह गोचर का ध्यान रखते हुए आपको बताने जा रहे हैं कि आपके लिए विशेष पहलुओं पर चर्चा करेंगे। कन्या राशि के जातक, आपका लव लाइफ कैसा रहेगा, इस समय आपका धन का लाभ होगा कितना और आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा और आपका दाम्पत्य जीवन, पारिवारिक जीवन, स्टूडेंट, बिजनेस, व्यापार कैसा रहेगा। तो कुल मिला के हम पूरी तरह से आपके जीवन के हर एक पहलुओं पर विशेष गौर करेंगे कन्या राशि के जातकों। तो आपसे एक छोटी सी विनती है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। आइए अब शुरू करते हैं कन्या राशि के जातकों के लिए 8 फरवरी से लेकर 13 फरवरी 2021 तक का समय कैसा रहेगा। तो यहाँ पर कन्या राशि के जातकों, इससे जो ये जो 6 दिन रहेगा आपके लिए, परिवार का जो माहौल रहेगा थोड़ा सा तनावपूर्ण रहेगा। आपका मन परिवार से जुड़ी जिम्मेदारी पूरी करने में नहीं मन लगेगा। प्रेम जीवन व्यतीत कर रहे हैं कन्या राशि के जातकों, तो कुछ लोगों को दिक्कतें आ सकती है इस 6 दिनों में। आप किसी अपने से परेशान हो सकते हैं। शादीशुदा वाले लोगों का दाम्पत्य जीवन इस जो ये जो 6 दिन रहेगा मध्य के बाद से बहुत ही अच्छा रहेगा। आप अपने अंदर जरूरी बदलाव महसूस करेंगे। आप यह जान पाएंगे कि आपका व्यवहार काफ़ी हद तक अच्छा हो गया है। दोस्तों, आप निर्भीक हो गए हैं, किसी भी चुनौती को डटकर सामना करने के लिए तैयार हैं। कन्या राशि के जातकों, यह सोचकर आपके काम में आपकी मदद करेगी, यानी कि आपके हर कार्य में आपका मन जो बुद्धि होगा एकाग्रचित रहेगा और इसी तरह आपका मन लगेगा। आप नौकरी करते हैं कन्या राशि के जातकों या व्यापार, दोनों में ही सफलता के योग बनेंगे इन 6 दिनों में। दोस्तों, अनावश्यक खर्चे अब आपके सिरदर्द बने रहेंगे। आपकी इनकम में थोड़ी बढ़ोतरी जरूर होगी जो आपको कुछ हद तक राहत दे सकती है। विद्यार्थियों की बात करें तो ये जो 6 दिन रहेगा उनके लिए यानी बहुत राहत भरा साबित हो रहा है। स्टूडेंट को अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना होगा क्योंकि ए, सप्ताह के मध्य में मन भटकाव की स्थिति में काफ़ी यानी थोड़ा बहुत स्थिति रहेगी, लेकिन आपको भटकाव नहीं करना है, मन को एकाग्रचित करके अपनी पढ़ाई पे फोकस करना है। अपनी सेहत का ध्यान रखिएगा कन्या राशि के जातकों। यात्रा पर जाने के लिए ये जो 6 दिन रहेगा बीच में आप जाने का मन बना सकते हैं, जैसे कि आप बीच और अंत में 12 और 13 फरवरी को भी आप यात्राओं के योग बना सकते हैं जाने का। तो आइए मेरे प्रिय दोस्तों, कन्या राशि के जातकों, अब हम बात कर लेते हैं आपके हेल्थ यानी आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो कन्या राशि के जातकों, ये जो छः दिन रहेगा, इस छः दिनों में आपके स्वास्थ्य में थोड़ा सा उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। आप जो है माइंड फ्रेश करने के लिए परिवार या फिर दोस्तों के साथ किसी छोटी यात्रा का योजना बना सकते हैं। हालांकि स्वास्थ्य बेहतर रहेगा, स्वास्थ्य में लाभ होगा, आपके पिताजी के स्वास्थ्य में लाभ देखने को मिलेगा। पहले जो कोई समस्याएं चल रही थी कन्या राशि के जातकों, तो आठ फरवरी से लेकर तेरह फरवरी तक का समय काफ़ी अच्छा रहने वाला है। नौ और दस फरवरी का जो समय रहेगा काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, चूँकि इस समय शनिदेव उदय हो रहे हैं नौ फरवरी को, तो यहाँ पर चूँकि आपके पंचम भाव पे शनिदेव हैं तो कन्या राशि के जातकों को बहुत ही अच्छी स्थितियों का निर्माण होगा। स्टूडेंट के लिए भी अच्छा रहेगा, क्योंकि ए, कई ग्रहों का, पांच ग्रहों का आपके पंचम भाव पे एक साथ बैठना बहुत ही लाभदायक साबित होगा। कई तरह के लाभ मिलने वाले हैं। नौकरी में भी नौकरी पेशा वाले लोगों के प्रमोशन के योग बनते नजर आएंगे और उनके प्रमोशन के साथ साथ उनके सैलरी में भी वृद्धि के योग बनते नजर आएंगे। बिजनेस व्यापार करते हैं तो नई ऊंचाइयों को छुएंगे। बिजनेस व्यापार में एक अलग तरह के लाभ देखने को मिलेगा। जमीन प्रॉपर्टी से जुड़े हुए हैं तो कन्या राशि के जातकों को ये जो छः दिन रहेगा बहुत ही अच्छा रहेगा आपका। आठ फरवरी से लेकर तेरह फरवरी तक का समय काफ़ी ज़्यादा शानदार रहने वाला है। ए, कई तरह की खुशखबरी मिलेगी, कोई पुरानी डील फाइनल हो सकती है, तमाम रुके हुए कार्य पूरे होते नजर आएंगे और कुछ ऐसे कार्य हो सकते हैं जो का, काफ़ी समय से नहीं बन पा रहे थे, चाहे आपके नौकरी के क्षेत्र में हो या आपके बिजनेस व्यापार के क्षेत्र में हो, और वो बनने लगेंगे। अगर कर्ज के लिए आपने कुछ आवेदन दिया था या लोन वगैरह दे रखा था कर्ज चुकता करने के लिए, तो इसमें लोन आपका मंजूर होता हुआ दिखाई देगा। लेकिन नए सिरे से कन्या राशि के जातकों को किसी से भी आप लोन ना ले तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। वैसे भी पहले से भी कर्ज आपके ऊपर भारी है और फिर से अगर कर्ज लेते हैं तो और ज़्यादा आपको तनाव की स्थितियों का सामना करना पड़ सकता है। दाम्पत्य जीवन आपका बहुत अच्छा रहने वाला है कन्या राशि के जातकों इन छः दिनों में, क्योंकि आठ और नौ और ये जो दस फरवरी का समय रहेगा दाम्पत्य जीवन में बहुत मधुर संबंध रहेंगे, खुशियां मनाने का मौका मिलेगा, संतान की प्राप्ति के योग बनते हुए नजर आएंगे, कुछ अच्छे पलों को महसूस करते हुए नजर आएंगे कन्या राशि के जातकों। कुछ नए विचार मन में आ सकते हैं, कुछ नए यानी कि दिमाग के द्वारा कुछ नई प्लानिंग कर सकते हैं। संतान को लेकर जो समस्याएं चली आ रही थी वो समस्याएं अब खत्म होती नजर आएंगी और बड़ी खुशखबरी आपको मिल सकती है संतान को लेकर। और या आपके घर में नन्हे से मेहमान का आगमन भी हो सकता है। परिवार के सदस्यों का सहयोग प्राप्त होगा, परिवार के सदस्यों के साथ घूमने फिरने का मन बना सकते हैं कन्या राशि के जातकों इन छः दिनों में। और ये जो यात्राएं होगी, यात्राओं में आप खूब आनंद लेंगे, उत्सव का माहौल रहेगा। और यहाँ पर देखिए, यात्राओं में अपने कीमती सामान की रक्षा सुरक्षा जरूर करें, इससे आपको लाभ होगा। कन्या राशि के जातकों किसी भी प्रकार की कोई भी आप ढिलवाई ना करें। अगर आप नौकरी करते हैं, सरकारी क्षेत्र में जुड़े हुए हैं या प्राइवेट सेक्टर में जुड़े हुए हैं, तो कन्या राशि के जातकों को अपने नौकरी में बचाव करनी होगी। परेशानियों, थोड़ी सी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, किसी बात को लेकर मतभेद हो सकते हैं, लेकिन उच्चाधिकारी जो आपके वरिष्ठ अधिकारी हैं उनसे तालमेल बेहतर बना के चलेंगे तो आपकी समस्या खत्म हो जाएगी। जो समस्याएं आपके नौकरी में हैं तो कन्या राशि के जातकों को वो समस्या खत्म होगी। इसलिए तो हमने कहा कि बधाई हो, अब आपकी समस्या खत्म होगी।
और कहीं दूसरी कंपनी में अगर आपने आवेदन दिया हुआ है, क्योंकि एक कंपनी में आपकी सैलरी न बढ़ पाने के कारण आपको दूसरी कंपनी में बदलाव की स्थिति दिख रही है, तो दूसरी कंपनी में जाने का मौका मिल सकता है, वहाँ से ऑफर आ सकता है। विदेश में रह रहे कन्या राशि के जातकों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप नौकरी की तलाश कर रहे हैं, नौकरी के इंतजार में बैठे हुए हैं वहाँ, तो निश्चित तौर पे आपको बड़ी खुशखबरी नौकरी के रूप में मिल सकती है। लेकिन प्रयास करना होगा कन्या राशि के जातकों को, आपको प्रयास दिन रात करना होगा। अगर आपका बिजनेस व्यापार है कन्या राशि के जातकों, तो उससे भी अच्छा खासा धन लाभ अर्जित करते नजर आएंगे। अपने प्रयासों को तेज कर दें और सही प्लानिंग करेंगे तो निश्चित तौर पे आपको लाभ होगा। यहाँ पर लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ आपकी बहुत खूबसूरत रहने वाली है। लव लाइफ में जो पहले विवाद या तनाव था, दूरियां थी, कन्या राशि के जातकों इन छः दिनों में वो दूरियां खत्म होती हुई नजर आएंगी और एक बार फिर से प्यार से दिन भरा रहेगा। काफ़ी ज़्यादा अच्छा महसूस करेंगे। ग्यारह फरवरी का समय तो शानदार रहने वाला है, कई तरह के लाभ मिलने वाले हैं कन्या राशि के जातकों इस समय। और देखिए, किसी भी चीज़ को आप तनाव में ना बदलें, अपने वाणी पे अगर कंट्रोल बनाए रखेंगे तो कन्या राशि के जातकों हर प्रॉब्लम सॉल्व होती नजर आएगी। वाणी पे कंट्रोल बनाए रखें, अपने लव पार्टनर की बातों को समझने की कोशिश करें। वैसे भी कन्या राशि वाले जातकों आप लोग अपने पार्टनर को बहुत चाहने वाले होते हैं, उनकी बातों को समझने वाले होते हैं, उनकी हर एक इच्छा को पूरी करने वाले होते हैं। इसलिए कन्या राशि के जातकों आप कोशिश करें कि अपने पार्टनर को ना नाराज ना होने दें। वैसे सामाजिक दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक लोकप्रियता बढ़ेगी। कन्या राशि के जातकों आज कुछ ऐसा कर जाएंगे जिससे आपका मान सम्मान बढ़ेगा। घर परिवार में साथ मिल रहा है, सिंगल जातकों के नए रिश्ते हो सकते हैं, विवाह की चर्चाएं हो सकती हैं, जो काफ़ी खुशियों से भरा रहने वाला है। स्टूडेंट के लिए भी कामयाबी से भरा रहने वाला है। कोई एग्जाम या प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो कन्या राशि के जातकों निश्चित ही आपको सफलता जरूर मिलेगी। सामने यानी कि रिजल्ट आने का इंतजार कर रहे हैं तो पहले आप एग्जाम की तैयारी पूरी तरह से कर लें और सामने आने वाले रिजल्ट बेहतर जरूर दिखाई देंगे। पढ़ाई पे फोकस बना हुआ है। बिजनेस व्यापार की और बात करें तो देखिए, साझेदारी में किया गया व्यापार आपके लिए लाभदायक साबित सिद्ध होगा, लेकिन एक दूसरे पर भरोसा बरकरार रखें और पारदर्शिता रखें तो कन्या राशि के जातकों आपके लिए अच्छा रहेगा। धन का लाभ होगा, आपकी वित्तीय स्थिति काफ़ी मजबूत होगी, धन में इजाफा होने के योग बनते हुए नजर आएंगे। आज कुछ ऐसे प्लानिंग कर सकते हैं, नए विचार आ सकते हैं, नए यानी कि धन कमाने के नए आइडिया आपके मन में आ सकते हैं और शेयर मार्केट इत्यादि से अच्छा खासा लाभ हो सकता है। और सट्टा, लॉटरी सट्टा से भी अगर आप चाहते हैं तो कर सकते हैं, सही समय पर करेंगे तो लाभ जरूर होगा। तो कन्या राशि के जातकों धन के लाभ के योग तो आपके लिए बने हुए हैं, कई तरह के कई जगह से स्रोत आते हुए नजर आएंगे और आने वाले कुछ दिनों में और बेहतर यानी कि स्थितियों का निर्माण होगा। और देखिए कई तरह के लाभ होगा। शनिदेव नौ फरवरी को उदय भी हो रहे हैं तो इसका भी आपको बहुत लाभ होगा। पहले जो समस्याएं या कुछ काम में रुकावटें आ रही थी वो रुकावटें अब नौ फरवरी के बाद बननी शुरू हो जाएंगी कन्या राशि के जातकों आपके लिए। खासकर आप अपने कार्य क्षेत्र पर पूरी तरह से ध्यान दे रहे हैं, किसी भी तरह से घूमने फिरने से बचें, दोस्तों के साथ भरोसा ज़्यादा ना करें, दोस्तों के चक्कर में आप कुछ भी ना करें, बल्कि अपने बलबूते पर करें। अगर किसी को लोन या कर्ज देना है तो बिल्कुल ना दें, कर्ज वगैरह से बचना है और पैसे के लेन देन से बचना है। अपरिचित व्यक्ति से, यानी जो आपका जान पहचान करना हो, उसे बिल्कुल पैसा ना दें। खासकर पैसा तो आपको किसी सगे संबंधी को भी नहीं देना है, क्योंकि पैसे की वजह से आपके आपसी मनमुटाव हो जाते हैं। तो इसलिए कन्या राशि को बिल्कुल भी इन छः दिनों में पैसा किसी को भी नहीं देना है। और उपाय की बात करें तो कन्या राशि के जातकों आपको विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करना है, गणेश भगवान को दुर्वा की माला पहनाना है और हो सके तो आपको पीली हल्दी की गांठ पीले कपड़े पे बांध के अपने सर से तीन बार उल्टे बार के और किसी गरीब निर्धन को दे दें या मंदिर में रख के आएँ, इससे आपको बहुत लाभ होगा। तो कन्या राशि को ये था आपके लिए छः दिनों का राशिफल 8 फरवरी से लेकर 13 फरवरी 2021 तक का, जो कई तरह की बड़ी खुशखबरी मिलने मिल चुकी है। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। जय शनिदेव।